आज की इस वीडियो में हम मचली के जीवन चक्र और उसके जीवन से जुरे कुछ अमेजिंग फैक्ट्स को जानने की कुछिस करेंगे दोस्तो आज इस प्रिथवी पर मचलीयों की लगबग 33,300 प्रजातिया निवास करती है लेकिन क्या आप जानते हैं कि मचलीयों की लगबग 18,000 प्रजातिया शाल्ट वाटर या मरीन इस्पेसीज होती है जो की समुद्र के खारे पानी में रहती है वहीं मचलीयों की लगबग 13,000 प्रजातिया फ्रिस वाटर इस्पेसीज होती है जो कि नदियों और तालाबों के मीठे पानी में रहना पसंद करती है वहीं आपको जानकर हैरानी होगी की मचलियों की कुछ प्रजातियां ब्रैकिस वाटर में रहना पसंद करती है ब्रैकिस वाटर, नदी तालाब के मीठे पानी और समुद्र के खारे पानी का एक मिश्रन होता है जो की नदियों और समुद्र के संगम या फिर डेल्टा वाली अस्थानों पर पाये जाते हैं आज भले ही मचलियों का इस्तमाल खाने से लेकर एक्वेडियम में सजावट के लिए किया जाता है जिस कारण से इसी आज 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 आटिफिशियल तरीकों से भी ब्रीड कर लिया जाता है लेकिन एक मचली के प्रजनन की प्रकिरिया किसी आश्चर से कम नहीं होता दोस्तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको बता दे कि ऐसे ही इंट्रेस्टिंग वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले दोस्तो एक मचली के जीवन चक्र की प्रकिरिया में एग, हैचलिंग, लार्वा, फ्राई, जुविनाईल और एडर्ट जैसे कई स्टेज होते हैं जिसकी सुरुआत नर और मादा के मिलन के प्रकिरिया के साथ सुरू होती है दोस्तो आपको जानकर हैरानी होगी की मिलन की यह प्रकिरिया मचलियों की विविन प्रजातियों में भिन भिन होती है कुछ मचलियां पानी में सीधा अंडे देती है जिसे नरद्वारा external fertilization के किरिया द्वारा fertilize किया जाता है वहीं कुछ मचलियों में internal fertilization के प्रकिरिया द्वारा मिलन के समय मादा के सरीर के अंदर ही अंडों को fertilize किया जाता है उसके बाद मादा उची तस्थान का चुनाप कर अंडे देती है जबकि मॉली, गप्पीज और डॉल्फिन जैसी कुछ मचलियां सीधा बच्चों को ही जन्म देती है लेकिन आज की इस वीडियो में हम अंडे देने वाली मचलियों के बारे में जानेंगे दोस्तो अंडे देने के इस प्रकिरिया के बाद कुछ प्रजातियों में मादा द्वारा अंडों की देखरे की जाती है वहीं कुछ प्रजातियों में अंडे जल के तापमान और इंकुबेशन पीरियर के आधार पर विक्सित हो जाते हैं और कुछ दिनों से लेकर एक सब्ता के बीच इन अंडों को तोड़कर नन्हे बच्चे बाहर निकलते हैं जिसे हैचलिंग कहा जाता है और यह अपने लाइफ साइकल के दूसरे चरण यानि की लारवा एस्टेज में चले जाते हैं। दोस्तो आपको बता दे की अंडों से निकले इन नन्हे लारवा के सरीर और मुह अभी पूरी तरह से विक्सित नहीं होते हैं जिस कारण से यह अभी खाना खाने में सक्षम नहीं होता है तो सवाल यह उठता है की शुरुवाती दिनों में यह बिना खाना खाय जिवित कैसे रहते हैं दोस्तों इसका जवाब है यह यौक सैक मचलियां अपने सुरुवात के तीन चार दिनों तक इन्हीं यौक सैक से अपना भोजन प्राप्त करती हैं और थोरे विक्सित हो जाते हैं और अपने लाइफ सैकल के तीसरे चरन यानि की फ्राई स्टेज में पहुंच जात है जिस कारण से अभिया अपना भोजन अपने आसपास के वातावरन से प्राप्त करती हैं और अपने शुरुवाती दिनों में यह जू प्लैंक्टोंस और फाइटो प्लैंक्टोंस जैसे सुटन जीवों को भोजन के रूप में ग्रहन करती हैं और विक्सित होने के इस प् मान ही दिखाई देती है लेकिन इनके सरीर की अंग अभी पूरी तरह से विक्सित नहीं हुए होते हैं जिस कारण से इस स्टेज में यह प्रजनन की प्रकिरिया में भाग नहीं ले सकते लेकिन सेक्स्वल मेच्चॉरिटी को छोड़ कर इसके सरीर के विविन अंग पूरी तरह से विक्सित हो चुके होते हैं यह अब जू प्लैंक्टोंस और फाइटो प्लैंक्टोंस जैसे सुक्ण जीवों के साथ-साथ और्थवर्म, स्नेज और कई जीवों को अपने आहार के रूप में सामिल करते हैं और बीतिते वक्त के साथ ये मचलियां कुछ महिनों से लेकर कुछ सालों में अपने लाइप साइकल के पांच में चरन यानि की एडर्ट स्टेज में पहुँच जाते हैं जब यह पूरी तरह से सेक्स्वाली मैचुर हो चुके होते हैं और प्रजनन की प्रकिरिया में भाग ले सकते हैं दोस्तो एक मचली साइज में 7.9 मिलिमीटर की होने वाली पीडो सिप्रिस प्रोजेनेटिका से लेकर 50-60 फिट तक होने वाली वेल जितनी बड़ी हो सकती है और यह अपने विवेन प्रजातियों के आधार पर कुछ दिनों से लेकर 80-90 सालों तक जिवित रह सकती है दोस्तो आज के लिए बस इतना ही आसा करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें